Hello and welcome guys to your favourite channel My Engineering Support with a new and very important video lecture. दोस्तों, Paver Block क्या होते हैं, Paver Block कितने Types के होते हैं, इन्हें कहाँ यूज किया जाता है और इन्हें यूज करने के फायदे क्या-क्या हैं, तो आज की इस वीडियो में ये सभी बातें हम डिटेल में समझेंगे। जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें और जो इंजीनियर भाई इंटरेस्टेड ना हो वो वीडियो को स्किप कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, आप हमसे हमारे Telegram के Civil Engineering ग्रुप पर भी जुड़ सकते हैं, लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में है। और Civil Engineering से रिलेटेड बुक्स की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.myengineeringsupport.com पर विजिट करें। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए ज़्यादा समय ना बर्बाद करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, Paver Block या paving block exterior pavement application के लिए एक बहुत ही पॉपुलर फ्लेक्सिबल सरफेस ट्रीटमेंट है। ये ब्लॉक दिखने में आर्टिफिशियली प्लीजिंग होते हैं, जो बहुत ही ड्यूरेबल और चलने के लिए बहुत ही कंफर्टेबल होते हैं। इन्हें मेंटेन करना भी बहुत ही ईजी है। ओके फ्रेंड्स, तो बेसिकली दो Types के Paver Block होते हैं जिन्हें इनके Shapes के बेस पर कैटेगराइज किया गया है, जिनमें पहला है concrete paving block. Concrete paving blocks बहुत से स्टैंडर्ड साइजेस में बनाए जाते हैं। एक टाइपिकल ब्लॉक का एक सरफेस स्मूथ होता है और दूसरा रफ। तो concrete block heavy duty applications के लिए बहुत ही सूटेबल होते हैं, जो सब्सटेंशियल लोड के साथ साथ शेयरिंग और ब्रेकिंग फोर्सेस को भी रेजिस्ट करते हैं। ये ब्लॉक्स बहुत से कलर में आते हैं, जो कलर मेटलिक ऑक्साइड के कारण आता है, इसलिए इनका कलर फेड होने में भी समय नहीं लगता है। तो जब आपको ये परचेज करने हो तो इन्हें बहुत ही केयरफुली चूज करें। कंक्रीट Paving Block एक सबसे अच्छी चॉइस है पेविंग और ड्राइवे के लिए। ओके फ्रेंड्स, दूसरा Paving Block है क्ले Paving Block. इन ब्लॉक्स को ब्रिक्स और कोबल्स भी कहा जाता है। ये जनरली रेक्टेंगुलर ब्रिक शेप के होते हैं। ये ब्लॉक दोनों साइड से यूज किए जा सकते हैं क्योंकि बोथ साइड्स इंटरचेंजेबल होती है। ये ब्लॉक्स सिर्फ नेचुरल कलर में ही आते हैं, तो कलर फेडिंग की इनमें कोई समस्या नहीं आती। और ये ब्लॉक्स मोस्टली वॉल्स और पिलर्स के लिए यूज किए जाते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो बेसिकली Paver Blocks की चार टाइप की जेनरिक शेप होती है, type A, type B, type C और type D. Type A paver block plane vertical faces के होते हैं, जो किसी भी पैटर्न में इंटरलॉक नहीं किए जा सकते, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। टाइप बी Paver Block दोनों प्लेन कर्व और कोरुगेटेड फेसेस वाले होते हैं, जो एक दूसरे के साथ बड़ी आसानी से इंटरलॉक किए जा सकते हैं किसी भी पैटर्न के लिए, जैसा कि इमेज में शो हो रहा है। टाइप सी Paver Block के सभी फेसेस कर्व और कोरुगेटेड होते हैं, जो वर्टिकल फेसेस से किसी भी पैटर्न में इंटरलॉक किए जा सकते हैं। और fourth type D paver block L और एक्स शेप के होते हैं। एक कर्व और कोरुगेटेड फेसेस वाले ये सभी वर्टिकल फेसेस के अलोंग एक दूसरे से इंटरलॉक किए जा सकते हैं किसी भी पैटर्न के लिए। ओके फ्रेंड्स, आइए अब इनके फायदों के बारे में जान लें। पहला तो Paver Block को किसी भी मेंटेनेंस की जरूरत नहीं होती, जैसे कंक्रीट सरफेस और एस्फाल्ट सरफेसेस में रहती है। सिंपली इन्हें पानी से वॉश करके क्लीन किया जा सकता है।
दूसरा, Paver Block बहुत ही मजबूत होते हैं। अगर ये अच्छे से इंटरलॉक कर दिए जाएं तो ये लगभग 20 साल आसानी से निकाल देते हैं। ये किसी भी वर्टिकल लोड के साथ विदस्टैंड कर सकते हैं। थर्ड, इनके डिफरेंट Shapes और कलर में अवेलेबिलिटी इन्हें और ज़्यादा वैल्यूएबल बनाती है। इन ब्लॉक्स को कहीं भी रेजिडेंशियल हो या कमर्शियल में यूज किया जा सकता है। फोर्थ, ये ब्लॉक स्किप और स्किड रेजिस्टेंट होते हैं, मींस इनमें फिसलन कम होती है। फिफ्थ, ये ब्लॉक किसी भी वेदर कंडीशन में यूज किए जा सकते हैं। सिक्स्थ, इन्हें इंस्टॉल करना बहुत आसान है बिना किसी स्पेशल इक्विपमेंट या टूल के। और सेवंथ, सबसे इंपॉर्टेंट एडवांटेजेस के Paver Block को आप इजीली रिप्लेस कर सकते हैं। अगर कोई ब्लॉक डैमेज हो जाए तो उसे आसानी से रिमूव करके चेंज किया जा सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो इन सभी एडवांटेजेस के कारण ही Paver Block एक्सटीरियर पेमेंट और ड्राइवे के लिए सबसे बेस्ट सॉल्यूशन है। ये आपके पाथवे की लुक को न सिर्फ नीट और क्लीन बनाते हैं बल्कि वॉकिंग के लिए भी पूरी तरह सेफ और कंफर्टेबल है। तो एक लो मेंटेनेंस पाथवे के लिए Paver Block डेफिनेटली एक अच्छा सॉल्यूशन है। ओके फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूं कि अब आप इसे अच्छे से समझ गए हैं और ये जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल और इन्फॉर्मेटिव रहेगी। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को Like जरूर करना और अगर इसकी पीडीएफ कॉपी चाहिए तो आप हमारी वेबसाइट www.myengineeringsupport पर विजिट करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, तो चलिए जल्द मिलता हूं हमारी नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के लिए एक और बेहतर जानकारी के साथ। तब तक के लिए बने रहे अपने चैनल My Engineering Support के साथ। धन्यवाद।